Hello friends, welcome to Mining Mirror and welcome to this new video. This video is about reserve और resource classifications. जो हम लोग बोलते हैं कि mining reserve है या mining resource है, उसका classification के बारे में ये वीडियो है। तो यहाँ पे मैंने दो चीज़ मेंशन किया है, एक है इंडियन और एक है UNFC। मतलब एक इंडियन बेस्ड classification सिस्टम है और एक है यूनाइटेड नेशंस, मतलब जो हम लोग का इंटरनेशनल बेस्ड classification सिस्टम है, जो उसको हम लोग अडॉप्ट कर चुके हैं India में। सबके बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। तो friends, let's get started. Start करने से पहले हम लोग एक बार देख लेते हैं जो सीक्वेंस होता है, मतलब जो mining सीक्वेंस, मतलब कोई भी एरिया में अगर हम लोग mining करना चाहते हैं तो उसका स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक क्या-क्या स्टेप्स होता है उसको एक बार देख लेते हैं, तब जाके अगर exploration और prospecting के बारे में बात करेंगे तो अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे जितना भी स्टेप मैंने दिखाया हूँ उस सारा स्टेप को हम लोग को जानना जरूरी है। पहला स्टेप exploration एंड prospecting. तो ये जो स्टेप है ये होता है जब वर्जिन एरिया होता है, कोई भी फ्रेश एरिया है जहाँ पे हम लोग mining करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हम लोग सर्वे करना चाहते हैं कि वहाँ पे कैसा मटेरियल है, कैसा इकोलॉजी है, कैसा फॉरेस्ट है, कितना वाइल्ड लाइफ कैसा है, अगर हम लोग mining करते हैं तो क्या-क्या इफेक्ट आएगा, उस सारा चीज़ को हम लोग को सर्वे करना पड़ता है। तो उसको हम लोग बोलेंगे exploration एंड prospecting. तो कोई भी एरिया में prospecting या exploration करने से पहले आपको गवर्नमेंट में अप्लाई करना पड़ता है prospecting lease. तो आप गवर्नमेंट में अप्लाई करिए prospecting lease. prospecting lease अगर आपको परमिशन मिल जाता है तब आप वहाँ पे exploration या prospecting कर सकते हैं। ठीक है, वो हो गया पहला स्टेप। अगर आप prospecting कर लिए, उसका रिपोर्ट आप जमा कर दिए और वहाँ पे आप mining करना चाहते हैं, मतलब exploration करने के बाद वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि मेरा उसका फिजिबिलिटी रिपोर्ट क्या है, मतलब आप अगर वहाँ mining करते हैं तो वो आपके लिए फिजिबल होगा कि नहीं होगा, मतलब वहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलेगा कि नहीं, वहाँ पे वो वाला जो प्रोजेक्ट आप वहाँ पे बिठाएंगे वो इकोनॉमिक होगा कि नहीं होगा। अगर वो आपको फिजिबल लगा तब आप वहाँ पे नेक्स्ट स्टेप जाइएगा mining lease के लिए। तो mining lease के लिए फिर से आप गवर्नमेंट में अप्लाई करिए mining lease. तो mining lease को मिलने के लिए वहाँ पे बहुत सारा चीज़ है जिसको डिपॉजिट करना पड़ता है। जैसे कि एक हो गया एनवायरनमेंट क्लियरेंस आपको लेना पड़ेगा, वो दो स्टेज में मिलता है। उसके बाद आपको लेना पड़ेगा फॉरेस्ट क्लियरेंस, वो भी दो स्टेप में मिलता है। उसके साथ एक माइन जो प्लान है आपका, आप कैसे वहाँ पे माइंस बैठाएंगे, कैसे वहाँ पे टाउनशिप बैठाएंगे, कैसे वहाँ पे पेरीफेरी में जो चीज़ को आप एस्टेब्लिश करेंगे, वो सारा चीज़ को वहाँ पे mine plan और डेवलपमेंट करके वो एक रिपोर्ट देना पड़ता है IBM को। तो वो देने के बाद मतलब जो प्लानिंग होता है mine plan, वो देना पड़ता है। वो तीनों को सब डिपॉजिट करने के बाद उसको गवर्नमेंट अच्छी तरह से स्टडी करेगा, उसके बाद आपको परमिशन देगा वहाँ पे mining करने के लिए। ठीक है, उसके बाद आप mining प्रोडक्शन कर दिए, जिसमें आप जो एक्सकेवेटर है, जो भी आपका ट्रांसपोर्टेशन इक्विपमेंट है, उसको वहाँ पे आप डिप्लॉय कर दिए और माइन प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया। उसके बाद आपको वहाँ पे प्रोसेसिंग अगर प्लांट बैठाना है तो प्रोसेसिंग प्लांट बैठाइए, प्रोसेसिंग करिए। उसके बाद आप डिस्पैच, मतलब जो लोडिंग होता है, लोडिंग करके आप आइदर स्टील प्लांट या आपका स्मेल्टर प्लांट, जो भी आपका जिस, जिस तरह का मिनरल है उसी हिसाब से आप उसको यूज करिए।
तो ये तो हो गया आपका जो प्रोडक्शन पार्ट हो गया। उसके बाद जो मेन पार्ट आता है वो आता है reclamation एंड रिहेबिलिटेशन। मतलब जो माइंस आप मेटल उठा रहे हैं माइन से, वो मेटल जैसे मेटल उठ गया तो वहाँ पे वॉइड बन गया या गड्ढा बन गया, तो वो गड्ढा को आपको भरना पड़ेगा बैकफिलिंग करके, और वहाँ पे आपको प्लांटेशन करना पड़ेगा, और जिसको बोलेंगे हम लोग reclamation और रिहेबिलिटेशन, वो करके आपको फिर से गवर्नमेंट को सरेंडर करना पड़ता है, ठीक है। तो वो आ जाता है लैंड सरेंडर में। जैसे ही आप लैंड सरेंडर कर दिए, गवर्नमेंट को सेटिस्फेक्शन हुआ कि जो भी कंडीशन था आप फुलफिल किए हैं, तब जाके आपको एक माइन क्लोजर प्लान देना पड़ेगा, उसके बाद माइन क्लोज होगा। तो ये मोटा मोटी सारा स्टेप है जो भी हम लोग mining में करते हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे exploration और prospecting. और ये चीज़ मेरे को भी लग रहा था कि बहुत छोटा चीज़ है, लेकिन जब इसमें हम स्टडी किए तो पता चला यार बहुत सारा चीज़ है इसमें जिसको मैं सॉर्ट आउट किया हूँ, और जितना कम हो सकता है मैं सारा चीज़ को आपको अच्छी तरह से बता दूंगा और अच्छी तरह से वो क्लियर भी हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट सोचिए कि आप India में एक जगह पे डिसाइड किए कि मेरे को ये जगह में mining करना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको पहले एरिया चूज कर लिए कि ये वर्जिन एरिया है और यहाँ पे नदी है, पहाड़ है या फॉरेस्ट है, जो भी है, तो उसको आपको exploration या prospecting करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा prospecting lease. अगर वो ग्रांट हो गया फिर आप prospecting और exploration कर सकते हैं, ठीक है। तो prospecting और exploration आप तो खुद नहीं कर सकते, तो उसके लिए बहुत सारे एजेंसी है India में। वो कौन कौन है? एक हो गया GSI, geological survey of India, एक हो गया MECL, mineral exploration corporation limited, जो अभी चेंज होके हो, हो गया है mineral exploration and consultancy limited. उसके बाद NMDC, national mineral development corporation, ONGC, oil and natural gas corporation, cmpdi, और एक हो गया IBM, जो हो गया indian bureau of mines. ये जो IBM है, ये IBM आपका फैसिलिटेटर है, क्योंकि ये IBM जो होता है, ये IBM होता है National Mineral Inventory को कंट्रोल करता है। मतलब India में कितना मिनरल डिपॉजिट है, कितने प्रकार का मिनरल है, कितना कितना डिपॉजिट है, कितने एरिया को वो कवर करके रखे, ये सारा इन्फॉर्मेशन IBM ही मेंटेन करता है, ठीक है। तो ये हो गया prospecting और exploration में जो जो एजेंसीज हेल्प करते हैं या जो भी फैसिलिटेट करते हैं उसके बारे में। अब चलते हैं हम लोग मेनली जो classification में, ठीक है, resource classification और reserve classification. तो फाइनल कंक्लूजन में जाने से पहले एक बार मैं इसका हिस्ट्री थोड़ा बताना चाहूँगा कि किस तरह से जो classification आइडिया है या जो classification का नोमेनक्लेचर है वो किस तरह से वो इवॉल्व हुआ, ठीक है। तो पहले क्या था कि 1970 या 79 तक लोग अपने हिसाब से exploration कर रहे थे और अपने हिसाब से नाम दे रहे थे, उसका कोई स्टैंडर्ड नहीं था। तो वहाँ पर गवर्नमेंट क्या बोला, इंस्ट्रक्शन दिया IBM को और GSI को कि आप दोनों मिलके एक कॉमन टर्म बनाइए जिसको हम लोग सब कोई फॉलो करेगा। तो 1981 में IBM और GSI मिलके एक स्टैंडर्ड निकाले या जो classification स्टैंडर्ड निकाले ताकि सबको उसको फॉलो करे।
तो पहले बोले resource आता है मेन, उसको reserve नहीं बोला, resource बोले। उसके बाद आ गया आइडेंटिफाइड या डिस्कवर्ड और हो गया अनडिस्कवर्ड, ठीक है। फिर आइडेंटिफाइड को डिवाइड किया गया डेवलप्ड और, और एक हो गया अनडेवलप्ड और। ये जो डेवलप्ड और है इसको reserve बोलने लगे, तो वो आ गया एक फुली डेवलप्ड, पार्शियल डेवलप्ड और अनडेवलप्ड को बोलने लगे डेमोन्स्ट्रेटेड और और पॉसिबल। तो वहाँ पे दो चीज़ फिर हो गया Proved और Probable. उसके बाद आ गया economic ore reserve. Economic ore reserve किसको बोलेंगे? उसमें आता है एक डेवलप्ड जो पहले डेवलप हो चुका है mining के लिए, एक Proved मतलब जो मेजर हो चुका है कि कितना वहाँ पे है, और कुछ पोर्शन Probable का और कुछ पोर्शन पॉसिबल का, ये चारों मिलके हो गया इकोनॉमिक ओर reserve. और उसका अपोजिट में आ गया कंडीशनल resource, मतलब Probable का आधा और पॉसिबल का जो बच गया, ये सब मिलके हो गया कंडीशनल resource. वो भी दो पार्ट, पारा मार्जिनल, सब मार्जिनल। तो ये थोड़ा सा क्या ना, बहुत सारा चीज़ उसमें आ गया, तो उसमें कन्फ्यूजन उसमें हो सकता था। 1981 के बाद बहुत सारा चीज़ें कंप्लेन भी आने लगा कुछ कुछ एरिया से कि इसमें बहुत सारा चीज़ें जो हम लोग को मॉडिफाई करना चाहिए। फिर चेंज हुआ, फिर 1990 में और एक एजेंसी ऐड हो गया जिसको बोलते हैं BIS, मतलब जो ब्यूरो ऑफ Indian स्टैंडर्ड्स है वो IBM और GSI, ये तीनों मिलके एक प्रेजेंटेशन दिए जिसमें वो और थोड़ा सा अच्छा उसको करने के लिए कोशिश की स्टैंडर्ड को या जो classification को, जो कि 10 साल चला 1990 से लेके 2000। तो यहाँ पे पहले resource ही बोला गया, resource को दो पार्ट में कर दिया गया, एक है करंटली फिजिबल जो अभी फिजिबल है, मतलब अभी हम लोग mining कर सकते हैं या इकोनॉमिक होगा, और एक है जो फ्यूचर में फिजिबल हो सकता है। तो resource दो हो गया, जो करंटली फिजिबल मतलब जो अभी फिजिबल है उसको हम लोग बोले reserve, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट टेबल है जिसको हम लोग बोलने लगे reserve. और reserve हो गया चार पार्ट में, एक हो गया डेवलप्ड और एक हो गया Proved, एक है Probable और एक है पॉसिबल, ठीक है। इसको हम लोग को देखना जरूरी है। जो डेवलप्ड है मतलब वहां पे हम लोग mining कर सकते हैं डायरेक्टली, वो आपका डेवलप्ड है। Proved मतलब आप प्रूफ कर चुके हैं कि वहां पे मटेरियल है। Probable वहां पे उसी कंटिन्यूशन में गया है तो वहां पे मटेरियल उसी तरह का हो सकता है, वो हो गया Probable. और एक हो गया पॉसिबल, मतलब आपको जियोलॉजिकल कंसिडरेशन को लेके वहां पे बात कर रहे हैं कि वहां पे हो सकता है, ठीक है, मतलब उसमें चांसेस है। लेकिन Probable में क्या है ना, थोड़ा ज़्यादा चांस है क्योंकि आपका कंटिन्यूस है। मतलब एक एग्जाम्पल यहाँ पे दूंगा, नीचे देखिए लेफ्ट साइड में, सोचिए कि यहाँ पे आप mining कर रहे हैं, ठीक है, और mining जो कर रहे हैं जिस एरिया में उसके बगल में एक पहाड़ है, मतलब ये जो माइंस आप बनाए ये भी एक पहाड़ था पहले, उसको आप mining कर दिए, तो उसी का कंटिन्यूशन में और एक वहाँ पे पहाड़ है, तो वहाँ पे एक तरह का आपका चांसेस है कि उसी का एक्सटेंशन यहाँ पे है, मतलब जहाँ जैसे मटेरियल आपको यहाँ पे मिला सेम मटेरियल यहाँ पे आपको मिल सकता है, तो वो हो गया आपका probable reserve, ठीक है। उसके बाद आपका पॉसिबल, बस मतलब उससे सोचिए कि और एक पहाड़ है जिसको आप एक्सप्लोर नहीं किए हैं, लेकिन वहाँ पे चांसेस है कि हो सकता है क्योंकि यहाँ भी मिला, यहाँ भी मिला, हो सकता है यहाँ भी मिल जाए, तो वो हो गया आपका पॉसिबल। उसके बाद जो फ्यूचर में फिजिबल हो सकता है, मतलब जो फ्यूचर में आप mining कर सकते हैं जिसको वहाँ पे बोलने लगे resources, जो feasibility indicated in future resource base, ठीक है।
तो दो पार्ट यहाँ पे हो गया। तो यहाँ पे जो Proved, Probable और पॉसिबल है, ये तीनों को हम लोग बोलने लगे कंडीशनल रिसोर्सेस, ठीक है, क्योंकि mining कर रहे हैं हम लोग डेवलप्ड में, और बाकी जो बचा Proved, Probable और पॉसिबल, ये तीनों मिलके हो गया कंडीशनल रिसोर्सेस। ये चल गया 1990 से लेके 2000 तक। अब चलते हैं जो इंडियन Classification है उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि 2000 में ही UNFC आ गया था। तो अभी टाइम है हम लोग को जानना कि जो इंडियन Classification है वो क्या है। इंडियन Classification टू डायमेंशनल है, मतलब दो चीज को लेके वहां पे Classification हम लोग को तय किए हैं। फर्स्ट क्या है, एक है हम लोग का जियोलॉजिकल पैरामीटर्स और एक हो गया techno economic पैरामीटर्स, ठीक है। यहाँ पे टू डायमेंशनल इसीलिए बोलते हैं टू डायमेंशनल, क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ है, जियोलॉजिकल पैरामीटर्स और एक हो गया techno economic पैरामीटर्स। जो जियोलॉजिकल पैरामीटर्स है उसमें दो चीज़ है, क्या क्या चीज़ को हम लोग यहाँ पे गौर करते हैं। एक हो गया spacing of observation point like borehole, pits, trenches, जिस तरह से हम लोग जियोलॉजिकल वहाँ पे सर्वे करते हैं बोरहोल करके, जैसे वहाँ पे एक पहाड़ है वहाँ पे हम लोग बोरहोल करेंगे, कितना डिपॉजिट कितना डेप्थ तक गया है, उसका ग्रेड क्या है, ठीक है। उसके बाद स्केल ऑफ जियोलॉजी मैपिंग, जो मैपिंग हम लोग करते हैं उसको वो कवर करता है। और techno economic पैरामीटर में क्या क्या चीज़ आता है, एक आ गया ग्रेड, एक आ गया अमेनेबिलिटी टू बेनिफिशिएशन, मतलब बेनिफिशिएशन वो अच्छे से होगा या नहीं होगा। उसके बाद आ गया थिकनेस ऑफ डेप्थ, डेप्थ कितना है और उसका थिकनेस कितना है, मतलब उसका डिपॉजिट का थिकनेस कितना है, कितना हम लोग को मिल सकता है। उसके बाद क्या आता है कि other general conditions of environment, forest and market. Forest condition कैसा है, एनवायरनमेंट कैसे अफेक्ट होगा, अगर अफेक्ट होगा तो उसको कैसे, कितना खर्चा उसमें जाएगा, ये बहुत सारी चीज़ें जो techno economic पैरामीटर्स में आता है। तो उसी के बेसिस में यहाँ पे एक टेबल देख लीजिए जो सबसे इंपॉर्टेंट टेबल है। तो यहाँ पे एक हो गया ऊपर में देखिए जो राइट टू लेफ्ट जा रहा है एक एक्सिस, उसको जियोलॉजिकल वो सर्टेनिटी के ऊपर है, मतलब राइट से अगर लेफ्ट जाएंगे उतना हम लोग का जियोलॉजिकली अच्छा हम लोग वहाँ पे काम कर सकते हैं या mining में हम लोग को अच्छा जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स मिलेगा। और लेफ्ट साइड का एक्सिस देखिए नीचे से ऊपर ऐसे बढ़ रहा है, मतलब वो हो गया techno economic viability, मतलब आपको जितना ऊपर जाइएगा उतना आपको प्रॉफिट मिलता रहेगा, तो आपको इकोनॉमिक होगा। तो यहाँ पे दो चीज़ में वो पहले डिवाइड किया, एक हो गया इकोनॉमिक और एक हो गया सब इकोनॉमिक। जो इकोनॉमिक है मतलब जो हम लोग को प्रॉफिट देगा अभी, उसको हम लोग बोलने लगे reserve. और जो सब इकोनॉमिक मतलब जो अभी इकोनॉमिक नहीं है लेकिन वो बाद में हो सकता है, वो आगे उसको बोलने लगे हम लोग कंडीशनल रिसोर्सेस। और जो reserve है उसको डिवाइड कर दिया गया, तो वो हो गया कि proved, probable and possible conditional resource. ये तीनों में आता है, Proved में, Proved में भी कुछ है, Probable में कुछ है और पॉसिबल में कुछ है। बाकी जो प्रोस्पेक्टिव और प्रोग्नोस्टिक है, मतलब जिसको अभी तक हम लोग छुए नहीं है, जहाँ पे हम लोग prospecting किए नहीं है, वो सारा चीज़ आ जाता है कंडीशनल रिसोर्स में। तो अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में, वो हो गया आपका UNFC।
तो UNFC जो जिसको हम लोग बोलेंगे थ्री डायमेंशनल Classification सिस्टम, जो ईयर 2000 में India में इंप्लीमेंट हो चुका है। तो इसको हम लोग बोलेंगे United Nations framework of classification, ठीक है। ये टोटल वर्ल्ड में इसको सब कोई फॉलो कर रहा है, ये International स्टैंडर्ड है। तो ये थ्री डायमेंशनल इसलिए बोला जाता है, जैसे कि Indian स्टैंडर्ड में हम लोग क्या किए, उसको टू डायमेंशनल बोले, क्योंकि वहाँ पे दो चीज़ को हम लोग कंसिडर किए थे, एक हो गया जियोलॉजी और एक हो गया टेक्नो इकोनॉमिक, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तीन चीज़ को ये कंसिडर कर रहा है और तीन चीज़ को कंसिडर करके वो अपना Classification बनाया। एक हो गया जियोलॉजिकल असेसमेंट, ये हो गया जी, एक हो गया फिजिबिलिटी असेसमेंट एफ, और एक हो गया इकोनॉमिक वायबिलिटी ई, जिसको हम लोग बोलेंगे codes are represent as E, F and G, economic, feasibility and geology. तो थ्री कोड है इसलिए थ्री डायमेंशनल बोला जाता है। जैसे कि economic axis पहला है, वो आता है economic axis आ गया वन में, फिजिबिलिटी एक्सिस आ गया टू में, और जियोलॉजी एक्सिस हो गया थ्री में। एक पिक्चर दिखाते हैं आपको। देखिए ये हो गया एक एक्सिस, एक हो गया इधर एक्सिस और एक हो गया नीचे, ये वाला जो बीच में है, ठीक है। ये हो गया तीन एक्सिस। तो ये हो गया फर्स्ट एक्सिस, ये ये इकोनॉमिक है, यहाँ पे एरो है ऊपर के लिए, मतलब ये नीचे से अगर ऊपर तक हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर सबसे हाईएस्ट इकोनॉमिक होगा, उसके अगर नीचे आता है तो और थोड़ा सा कम इकोनॉमिक मतलब कम प्रॉफिट होगा, अगर और नीचे आते हैं तो प्रॉफिट और कम होगा। तो ये हो गया इकोनॉमिक का। जियोलॉजी का भी वही हाल है, जो geology axis one two three four है यहाँ पे, ताकि मतलब फोर थ्री टू वन मतलब वन सबसे हाईएस्ट है, मतलब यहाँ पे जियोलॉजी एकदम अच्छा है, मतलब जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स या जियोलॉजिकल वायबिलिटी सबसे अच्छा है। अगर टू रहा मतलब वो थोड़ा सा जियोलॉजिकली वीक हो सकता है, थ्री हो गया तो और वीक है, फोर हो गया तो और वीक है। फिजिबिलिटी रिपोर्ट है, ये भी वन टू थ्री में डिवाइड किया गया, मतलब थ्री टू वन मतलब वन सबसे हाईएस्ट है और थ्री सबसे कम है। तो इसी हिसाब से यहाँ पे थ्री डी मॉडल को आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जान लीजिए, UNFC के हिसाब से जो जिसका कोड वन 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 है वो सबसे अच्छा डिपॉजिट है, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो ब्लैक कलर का आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है वन वन वन, मतलब इसमें इकोनॉमिक्स भी बेस्ट है, जियोलॉजी भी बेस्ट है और फिजिबिलिटी भी बेस्ट है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा उसमें वन टू वन मतलब ये इकोनॉमिक है ये एरिया में, लेकिन फिजिबिलिटी में थोड़ा सा कम है और लेकिन जियोलॉजी भी अच्छा है, मतलब इसको भी हम लोग ले सकते हैं आज ए economic reserve भी, ये माइनेबल है, इसको हम लोग माइनिंग कर सकते हैं। और वन टू टू ये जो कोड है इसमें वन मतलब इकोनॉमिक है, लेकिन आपका फिजिबिलिटी थोड़ा सा कम रहेगा और जियोलॉजी थोड़ा सा कम रहेगा, मतलब इसको भी हम लोग कर सकते हैं, मतलब इसको हम लोग बोलेंगे Probable reserve. सबसे बेस्ट होता है वन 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 कोड और सबसे खराब होता है थ्री थ्री एंड फोर, ठीक है। तो यहाँ पे और एक चीज़ बताना चाहूँगा, इकोनॉमिक को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए, जैसे वन टू थ्री, फिजिबिलिटी को भी तीन में वन टू थ्री, लेकिन जो जियोलॉजी है वो हो गया फोर, चार पार्ट में, ठीक है।
तो एक टेबल दिखाते हैं आपको, एन ओवरव्यू। कोड हो गया 1 2 3 4। Economic axis में जो 1 है सबसे इकोनॉमिक है, जो अगर 2 रहेगा economic axis में कोड वो हो गया पोटेंशियल इकोनॉमिक, मतलब वो इकोनॉमिक हो सकता है। और 3 हो गया इंट्रिंसिकल इकोनॉमिक, मतलब इकोनॉमिक हो सकता है लेकिन थोड़ा सा कम है। feasibility axis में वही है, feasibility study and mining report, pre feasibility, geological, geological में ऐसे भी है। और जियोलॉजिकल में जो 4 नंबर है ये हो गया reconnaissance, मतलब यहाँ पे अभी prospecting या exploration हुआ नहीं है, वो हो सकता है, मतलब ये सबसे जियोलॉजिकली एकदम ब्लाइंड है। यहाँ पे और कुछ चीज़ है जो economic axis में हम लोग क्या क्या चीज़ कंसिडर करते हैं। तो ये अप्लाई हुआ हम लोग का 2000 में। UNFC हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड भी हो गया, इंडियन स्टैंडर्ड हो गया 2 डायमेंशनल और UNFC हो गया 3 डायमेंशनल, मतलब UNFC आ गया कोडिंग में। तो यहाँ पे एक mcdr जो होता है, जो mineral conservation and development rule 2017 में, उसका ये एक पेज नंबर 149 में आप देख सकते हैं, up to date total resources of minerals in mining lease area as per UNFC। यहाँ पे दो चीज़ें में डिवाइड किया, एक है mineral reserve, एक है रिमेनिंग resources, ठीक है, जिसको हम लोग बोलने लगे थे कंडीशनल resources, ये हो गया रिमेनिंग resources. पहले हो गया mineral reserve, ठीक है, mineral reserve हो गया दो टाइप का, एक हो गया proved reserve 111 और एक हो गया probable reserve 121 122। जैसे हम लोग एक इसमें आप दिखाए थे हमको आपको, इसमें 111 ये तो सबसे बेस्ट है, वो हो गया आपका mineral reserve, और 121 122 हो गया probable reserve, ठीक है, एक हो गया Proved, एक हो गया Probable, ठीक है। उसके बाद रिमेनिंग resources में जो कंडीशनल resource इसको बोलेंगे, उसमें क्या क्या रह गया, एक है feasibility mineral resources, pre feasibility mineral resources, major mineral resources, indicated, देखिए ये Measured है, ये Indicated है, ये Inferred है, और ये हो गया reconnaissance, मतलब ये हो गया जियोलॉजी का, ये हो गया फिजिबिलिटी का, और ये हो गया इकोनॉमिक का, ठीक है। तो इकोनॉमिक हो गया आपका mineral reserve, proved और Probable, और फिजिबिलिटी के हिसाब से फिजिबिलिटी एंड प्री फिजिबिलिटी, और जियोलॉजी के हिसाब से आपका हो गया Measured, Indicated, Inferred और reconnaissance. Reconnaissance मतलब आप कभी वहां पे exploration या सर्वे हुआ नहीं है, ठीक है। मेजर को भी हम लोग बोलेंगे कि proved mineral resources, ठीक है। Indicated हो गया Probable, ये हो गया probable mineral resources, और Inferred मतलब पॉसिबल, पॉसिबल mineral resources. इसलिए हम बोले थे कि पहले जो एक आपको दिखाए थे यहाँ पे टेबल, इसको बोले थे कि ये इंपॉर्टेंट है, देखिए ये वाला इंपॉर्टेंट है, Proved, Probable एंड पॉसिबल। अभी इसको जो reserve को इकोनॉमिक जो है उसको कर दिया, Proved कर दिया और Probable कर दिया, ये दोनों को कर दिया, ठीक है। इसका हो गया 111 और इसका हो गया 121 122। और बाकी जो कंडीशनल resource मतलब जो रिमेनिंग resource है उसमें क्या क्या आ गया, एक आ गया फिजिबिलिटी एंड प्री फिजिबिलिटी, उसके बाद resource कर दिया इसको proved resource, probable resource and possible resource, जिसको वो बोलने लगा Measured, Indicated and inferred, और ये हो गया reconnaissance, मतलब वहाँ पे आप prospecting किए नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया mcdr के हिसाब से। अब चलते हैं, यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूँगा जिसको बोलेंगे National Mineral Inventory. मतलब जो National Mineral Inventory जो पहले हम बताए थे कि IBM उसको मेंटेन करता है, रिकॉर्ड करता है, मेंटेन करता है, 1970 से वो कर रहा है। मैंने अपना India में कितना मिनरल है, उस कहाँ कहाँ है और कितना एरिया पकड़ के बैठा है, ये सारा चीज़ को यही मेंटेन करता है। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ भी ये चीज़ को मेंशन किया है कि किस कितना प्रकार का यहाँ पे reserve है। यहाँ पे देख सकते हैं ये 2015 का एक, अ, पोर्शन है, रिजर्व्स और resources of gold as on 15। तो गोल्ड का ये reserve दिखा है यहाँ पे, तो कैसे कैसे वो डिवाइड किया है ये classification में आप पूरा क्लियर हो जाइएगा। एक हो गया रिजर्व्स और एक हो गया रिमेनिंग resources, ठीक है। तो रिजर्व्स हो गया एक Proved और एक हो गया Probable, और रिमेनिंग resource में हो गया फिजिबिलिटी, प्री फिजिबिलिटी, इसको resource बोलेंगे, इसको reserve नहीं बोल पाएंगे, फिजिबिलिटी reserve नहीं बोलेंगे, feasibility resource, pre feasibility resource, measured resource, indicated resource, inferred resource, reconnaissance resource, ठीक है। तो ये हो गया टोटली क्लियर कि कितने प्रकार का reserve है और कितने प्रकार का resource है। यहाँ पे कुछ एक्रोनिम्स है जो जानना जरूरी है थोड़ा सा, और ये आपको, अ, सब में काम आएगा, चाहे अपना नॉलेज के लिए हो चाहे एग्जाम के लिए हो। फर्स्ट हो गया NMI, National Mineral Inventory, जो IBM मेंटेन करता है 1970 से। उसके बाद हो गया IBM Indian Bureau of Mines, जो mine plan, जो डिजाइन सब यही अप्रूव करता है और फैसिलिटेट पूरा करेगा exploration prospecting में। GSI geological survey of India, BIS Bureau of Indian Standards, UNFC United Nations Framework of Classifications, MECL Mineral Exploration and Consultancy Limited, पहले कॉर्पोरेशन लिमिटेड था, NMDC National Mineral Development Corporation, ONGC MCDR Mineral Conservation and Development Rule 2017, cmpdi Central Mine Planning and Designing Institute, ये है कोल India का एक सब्सिडरी, ठीक है। ये खास करके कोल का, अ, prospecting या कोल reserve को एक्सप्लोर करता है cmpdi, ओके। तो फ्रेंड्स ये हो गया टोटल जो, अ, Indian classification और International classification के बारे में। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है प्लीज़ लाइक करिए और please subscribe my channel. See you in the next video with another chapter and another important section. Thank you.